स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज हम लोग यूपी बोर्ड के कक्षा ग्यारह के hindi विषय के काव्य खंड के अंतर्गत पाठ shiva shaurya, जिसके रचनाकार mahakavi bhushan हैं, इस पाठ की हम व्याख्या को समझने का प्रयास करेंगे। तो ज़्यादा देर कर न करते हुए सीधे हम लोग व्याख्या पर आएंगे, क्योंकि समय बड़ा बहुमूल्य होता है और हमें समय का महत्व समझना चाहिए। तो बिना कोई अनर्गल बात किए हुए सीधे हम इस पाठ की व्याख्या को समझेंगे। तो चलते हैं इसके पहले chhand पर। यहाँ हम देखेंगे जो प्रथम chhand है, इस chhand में बड़ा ही सुंदर, चूँकि mahakavi bhushan जो हैं वह उस युग के कवि हैं जिस युग में रीतिकालीन रचनाएं हो रही, रीतिकाल में श्रृंगार प्रधान रचनाएं हो रही थीं, उस काल के ये कवि हैं। और जब सारी दुनिया श्रृंगार सुन रही थी, श्रृंगार गा रही थी, तब इन्होंने वीर रस की कविताएं लिखी, ओज की कविताएं लिखी और काव्य जगत में अपना एक अलग पहचान और नाम स्थापित किया। तो यह जो रचना है यहाँ पर shiva shaurya, यह नाम से ही स्पष्ट है कि इस रचना में mahakavi bhushan जी शिवाजी महाराज के शौर्य गाथा का वर्णन कर रहे हैं। अभी जो chhand हम सामने देख रहे हैं, इसमें mahakavi bhushan हम लोगों के समक्ष वह चित्र प्रस्तुत कर रहे हैं जब शिवाजी की विशाल सेना युद्ध के नियत से प्रस्थान करने जा रही है अथवा प्रस्थान कर रही है, उस दृश्य का वर्णन बहुत ही जीवंत तरीके से शिवाजी महाराज के सेना का वर्णन mahakavi bhushan जी करते हैं। <clears throat> तो वीर रस की कविता है, ओज की कविता है और बहुत ही प्रभावशाली कविता है, है ना। mahakavi bhushan ने यहाँ आप कह सकते हैं कि जो कार्य शिवाजी महाराज ने अपने तलवार से किया, वही कार्य mahakavi bhushan ने अपने लेखनी से किया। तो इनकी जो योगदान है अपने समय में युद्ध के विषय में भी, वह भी महत्वपूर्ण है और साथ ही साथ इनकी जो रचनाएं है वह hindi साहित्य में भी बड़ा महत्वपूर्ण स्थान रखती है। तो चलिए समझते हैं इसके पहले दोहे को। पहले दोहे को आप देखेंगे, यहाँ दिया गया है, साजी चतुरंग सैन अंग में उमंग धारी, साजी चतुरंग सैन अंग में उमंग धारी, सरजा शिवाजी जंग जीतन चलत हैं। भूषण भनत नाद बिहद नगारन के, नदी नद मद गैबरन के रलत हैं।
ऐल फैल खैल भैल खलक में गैल गैल, गजन की ठैल पैल सैल उसलत हैं। तारा सो तरनी धूरी धारा में लगत जिमी, थारा पर पारा पारावार यों हलत हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर बहुत स्थानों पर अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है, है ना। जैसे सरजा शिवाजी, आप देख रहे हैं यहाँ पे सौ की आवृत्ति है तो यहाँ अनुप्रास अलंकार है। साजी सैन में आप देख रहे हैं, यहाँ पे अंत्यानुप्रास देख सकते हैं, चतुरंग अंग उमंग में अंत्यानुप्रास है। इस प्रकार से यह अनुप्रास अलंकार से भरा हुआ chhand है। इस chhand में अगर देखें तो ये जो प्रथम पंक्ति है जहाँ भूषण जी कहते हैं साज चतुरंग, अर्थात शिवाजी महाराज ने अपनी चतुर अंग, चार अंगों वाली सेना को सजा लिया है, अर्थात तैयार कर लिया है। अभी चार अंग कौन है? तो उस काल में जो शिवाजी महाराज का काल है, समय है, कालखंड है, उस काल में जो सेना होती थी उसके चार अंग होते थे। एक तो पैदल सिपाही, दूसरा घुड़सवार, घुड़सवार होते थे। इसी प्रकार से रथ सवार होते थे, तो रथ सवार और साथ ही साथ हाथी पर, है ना, की जो सेना बनती थी उसे एक प्रबल सेना माना जाता था। तो शिवाजी महाराज के बारे में भूषण कहते अंगों की सेना को सजा करके अर्थात तैयार करके, है ना, और सेना के अंग में अर्थात सेना के शरीर में, सेना के जो सिपाही हैं, जो योद्धा हैं, उनके मन में उमंग भर करके, उमंग धारण करके सरजा शिवाजी, सरजा उनकी उपाधि है, यानी जो शिवाजी महाराज हैं वो जंग जीतने के लिए प्रस्थान करते हैं, जंग जीतन चलत हैं, अर्थात युद्ध जीतने के लिए प्रस्थान करते हैं। भूषण भनत, भूषण कहते हैं, भूषण कहते हैं, भूषण भनत का अर्थ है भूषण, जो कवि भूषण है वो कहते हैं नाद बिहद नगारन के। यहाँ ध्यान दीजिएगा, नाद का अर्थ ध्वनि है, नाद का अर्थ ध्वनि है, नाद माने ध्वनि हुआ। बिहद, बिहद का अर्थ बृहत अर्थात बहुत अधिक, बहुत बड़ा, और नगारन यानी जो नगाड़े हैं। तो भूषण कहते हैं कि जो बड़े बड़े नगाड़े बज रहे हैं उनके ध्वनि से, है ना, उनकी ध्वनि जो है, उनकी ध्वनि से प्रेरित होकर जो गैबरन है, गैबरन अगली पंक्ति में आएंगे तो लिखा गया है नदी नद मद गैबरन के रलत हैं। तो जो गैबरन है अर्थात जो सेना में हाथियों का समूह है, जो हाथियों का झुंड है, उन हाथियों के मद, जो उनके गंडक स्थल से एक द्रव स्राव होता है अंकुश लगाने पर महावत के द्वारा, उसे हम मद कहते हैं। तो हाथियों के जो मद हैं वो उनके गंडक स्थल से गंडक स्थल से नदी नालों के समान, नदी नद अर्थात नदी नालों के समान रलत हैं अर्थात बह रहे हैं। उन नगाड़ों की आवाज़ से तात्पर्य कहने का ये है भूषण जी का कि न, जो बड़े बड़े नगाड़े बज रहे हैं उनकी ध्वनि से जो हाथियों के गंडक स्थल पर ग्रंथियां हैं वो संवेदित हो गईं, जिनसे मद का लगातार स्राव चालू हो गया और स्राव इतना अधिक है जैसे कि उस स्राव की ही नदियां बह रही हों, नाले बह रहे हों, ऐसा दृश्य प्रस्तुत होता है। फिर आगे कहते हैं ऐल फैल खैल भैल खलक में गैल गैल। भूषण जी यहाँ बताते हैं कि खलक में अर्थात संसार में, और संसार में कहाँ, गली गली में, संसार में गली गली में इस सेना के फैलने के कारण क्या हुई है, खैल भैल, खैल मच गया है अर्थात खलबली मच गई है। ये जो सेना चल पड़ी है शिवाजी महाराज की, इस सेना के हनक से संसार के गली गली में मानो खलबली सी मच गई है। आगे भूषण जी वर्णन करते हैं, गजन की ठैल पैल सैल उसलत है। इस सेना में जिस तरह से जो हाथी हैं, जो गज हैं, अर्थात हाथियों का जो समूह है, उनकी जो ठेल पेल मची हुई है, अर्थात जो उनकी धक्का मुक्की हो रही है आगे बढ़ते समय, उसके कंपन से जो सैल हैं अर्थात जो पर्वत हैं वह उसलत हैं अर्थात उखड़ जाते हैं। <clears throat> अभी अतिशयोक्ति है, है ना, जो कि काव्य सौंदर्य का एक तत्व है, है ना। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि भूषण जी कहते हैं कि हाथियों के ठैल पैल से, हाथियों के धक्का मुक्की से पहाड़ उखड़ जाते हैं और तारा सो तरनी धुरिधारा में लगत जिमी। आगे भूषण जी बताते हैं कि ये जो सेना चल रही है उस सेना के चलने से धूरिधारा यानी व्योम में, आकाश में धूल छा गया और उस धूल में जो तरनी अर्थात सूर्य है, तरनी सूर्य के लिए प्रयोग किया गया है, तो जो सूर्य है वह तारे के समान प्रतीत होता है। अब ध्यान रखेंगे सूर्य भी एक तारा है, लेकिन अन्य तारों की तुलना में नज़दीक है, तो दिन में इसका प्रकाश बहुत तीव्र हम महसूस करते हैं।
आकार में भी सूर्य हमें बड़ा दिखाई देता है, लेकिन उस धूल की धारा में जो धूल उड़ रहा है आसमान में, उस धूल में भूषण जी कहते हैं कि सूर्य भी तारे के समान जान हो गया है और ऐसा लगता है जैसे लगत जिमी, इस प्रकार लगता है जैसे थारा पर पारा पारावार यों हलत है। जैसे जिस प्रकार से थारा यानी थाली पर पारा, पारा आप मरकरी एक द्रव है, धातु है जो द्रव अवस्था में होता है, बड़ा चमकीला होता है, सॉरी चमकीला होता है, और यह द्रव अवस्था में है जो थाली में अगर आप रखेंगे तो बूंद समान यह हो जाएगा और जिधर भी थाली को आप हिलाएंगे उधर यह लुढ़क जाता है। तो जैसे थाली में पारा हिलता है, भूषण जी कहते हैं उसी प्रकार जैसे थाली पर पारा हिलता है उसी प्रकार पारावार अर्थात जो समुद्र है वह भी हिल रहा है इस सेना के चलने से, इस सेना के वेग से। तो यह chhand हमने समझा। अब हम चलेंगे अगले chhand पर। जो इस पाठ का अगला chhand है उसमें भूषण जी लिखते हैं, बाने फहराने घहराने घंटा गजन के, बाने फहराने घहराने घंटा गजन के, ना ही ठहराने रावराने देश देश के, नग बहराने ग्राम नगर पराने सुनी, बाजत निशाने शिवराजजू नरेश के, हाथिन के हौदा उकसाने कुंभ कुंजर के, भौन को भजाने अली छूटे लटकेस के, दल के दरारन ते कमठ करारे फूटे, केरा के से पात बिहराने फन शेष के। तो यहाँ समझिएगा अब इस chhand के हर शब्द के अर्थ को। बाने, बाने शब्द का अर्थ है बाना अर्थात झंडा या पताका, इसको आप झंडा या पताका कह सकते हैं। तो शिवाजी की सेना में जो सैनिक झंडे लिए हुए हैं, पताके लिए हुए हैं, वो फहरा रहे हैं, वो फहर रहे हैं हवा के साथ, वो मस्त हिल रहे हैं, फहरा रहे हैं। और जो हाथियों के, गजों के गले में जो घंटियां लगी हुई हैं, जो घंटे लगे हुए हैं, वो गहरा रहे हैं अर्थात बज रहे हैं, है ना। तो यहाँ प्रथम पंक्ति में भूषण जी कह रहे हैं कि बाने फहराने घहराने घंटा गजन के, अर्थात हाथियों के गले में जो घंटे हैं वो गहरा रहे हैं अर्थात बज रहे हैं, नाद कर रहे हैं। और सैनिक जो ध्वज लिए हुए हैं वे ध्वज फहरा रहे हैं। और इस दृश्य को देखकर, इस ध्वनि को सुनकर के क्या होता है, ना ही ठहराने रावराने देश देश के, जो देश देश के राजा महाराजा हैं वो सामने ठहर नहीं रहे हैं, सामने टिक नहीं रहे हैं, रुक नहीं रहे हैं, वो डर के इधर उधर चले जाते हैं, अलग हट जाते हैं, रास्ता छोड़ देते हैं उस सेना का, है ना। ऐसी भयंकर वह सेना जान पड़ती है। और आगे कहते हैं नग बहराने ग्राम नगर पराने सुनी। भूषण जी कहते हैं कि उस सेना के इस नाद से, इस स्वरूप से, ये जो स्वरूप प्रस्तुत हुआ है उससे जो नग हैं, जो पर्वत हैं, वो भहरा जा रहे हैं, अर्थात भरभरा के गिर जा रहे हैं। और ग्राम नगर पराने, ग्राम और नगर के जो लोग हैं वो भय के मारे अपने गांव और शहर को छोड़ के चले गए हैं, अर्थात पलायन कर गए हैं उस नाद को सुन करके। कौन से नाद को? जो बाजत निशाने शिवराजू नरेश के, जो शिवाजी महाराज के जो राजा महाराजा हैं, मराठा सरदार हैं, उनके निशान स्वरूप जो नगाड़े हैं, उनके चिन्ह स्वरूप जो नगाड़े बजते हैं, उसको सुन करके जो ग्राम नगर के लोग हैं वह कहीं दूर भाग गए हैं और उस ध्वनि को सुन करके, उस ध्वनि के कंपन से पर्वत भरभरा कर गिर गए हैं। हाथिन के हौदा उकसाने कुंभ कुंजर के। अब शिवाजी महाराज की जो सेना है ये बड़े वेग से आगे बढ़ रही है। उस वेग के कारण जो हाथियों के हौदे हैं, हाथियों के पीठ पर एक आसन बांध दिया जाता है, उस आसन पर जो हाथी पर सवार योद्धा होता है वो बैठता है। तो इस इसको हौदा कहते हैं। और ये हौदा जो है उस हाथी के पेट से क्रॉस करके आपस में बंधा होता है। तो हाथी इतने वेग से चल रहे हैं कि उनके हौदे उकस गए हैं, अर्थात इनके जो बंधन हैं वो ढीले पड़ गए हैं। और कुंभ, कुंभ यानी जो इनका मस्तक है, जो इनका गंडक स्थल है, उस गंडक स्थल <clears throat> पर कुंजर यानी हाथी के, तो हाथी के गंडक स्थल से साबित होने वाले जो जो मद है, उस मद के आकर्षण में जो अली, अली यानी भौरे बंधे हुए हैं, जो उस मद को प्राप्त करने के लिए वहां पे चिपके हुए थे, जब हाथी वेग से चलते हैं तो वो भौरे वैसे ही पीछे छूट जाते हैं जैसे जो बालों से लट छूट जाती है, अलग हो जाती है, वैसे ही ये जो भौरे हैं वो हाथियों के तेजी से आगे बढ़ने के नाते लट के समान लहराते हुए प्रतीत हो रहे हैं। आगे भूषण जी कहते हैं कि दल के दरारन ते कमठ करारे फूटे, यानी दल के दरार से, दल के धक्कों से, दल के प्रबलता के कारण, दल के दरारन यानी दल के, दल कौन सा, जो ये सेना है, जो ये महाराज शिवाजी महाराज की सैन्य शक्ति है, जो सैन्य बल है, उसको दल कहा गया। और उसके बल के कारण, उसके धक्के के कारण, उसके दबाव के कारण कमठ करारे फूटे, यानी कमठ कहते हैं कच्छप को, कछुए को, और कछुए के करारे, तो कछुए पर जो खोल होती है, एक बड़ी ही प्रबल खोल होती है, जिसके पीछे कछुआ अपने प्राणों की रक्षा बड़ी ही आसानी से कर लेता है, खतरनाक से खतरनाक शत्रु भी उसका शिकार नहीं कर पाता। तो वो जो करारे हैं, ये जो कवच है इसके ऊपर, इसको करारे कहा गया। तो कछुए यानी कमठ के करारे अर्थात जो खोल है वो फूट गया। और कछुआ भी कौन सा, तो अगली पंक्ति में समझिएगा, केरा के से पात बिहराने फन शेष के, अर्थात केरे केले के पत्ते के समान शेष नाग के फन फट गए। तो हिंदू धर्म में, सनातन में हम मान्यता है कि कछुआ कच्छप भगवान के पीठ पर शेष नाग विराजमान होते हैं और शेष नाग ने अपने फन के ऊपर पूरी धरती को रोक रखा है। ये अपनी मान्यता है, है ना। कच्छप भगवान के ऊपर शेषनाग विराजमान है और शेषनाग ने धरती का भार अपने फण पे रोक रखा है, ऐसी मान्यता है, ऐसा कहा जाता है, है ना, पौराणिक कथाओं में। तो इस का ही वर्णन यहाँ पे भूषण जी कह रहे हैं, करते हैं। वो कहते हैं कि सेना इतनी प्रबल है कि इसके बल से, इसके दबाव से ये जो कच्छप है इसके कवच फूट गई, और कवच फूटने के नाते धरती के दबाव पड़ने से क्या हुआ, शेषनाग के का जो फन है वह केले के पत्ते के समान बिहरा गया, अर्थात फट गया। तो ये दूसरा chhand हमने पढ़ा इस shiva shaurya नामक पाठ का। अब आते हैं तीसरे chhand पर। तीसरे chhand में भूषण जी जो शिवाजी महाराज की सेना है, जब वह शत्रु दल पर, शत्रु के दुर्ग पर, किले पर पहुंचती है तो किस प्रकार से वह आगे बढ़ती है, क्या क्या होता है, उसका वर्णन करते हैं। भूषण जी लिखते हैं कि छूटत कमान बान बंदूकरू कोक बान, छूटत कमान बान बंदूकरू कोक बान, मुश्किल होत मूर्छानहु की ओट में। समझते चलिएगा। कहते हैं छूटत कमान बान, यानी धनुष से, कमान से अर्थात धनुष से बाण अर्थात तीर छूट रहे हैं, धनुष से बाण छूट रहे हैं। किसकी? शिवाजी की सेना में, सेना में जो धनुर्धर हैं, जो धनुष बाण लिए हुए सिपाही हैं, उनके कमान से यानी धनुष से बाण छूट रहे हैं। और बंदूकरु कोक बाण शब्द का अर्थ है ध्वनि, और जिसको आप गोली कहते हैं, तो बंदूकों से गोली छूट रहे हैं। और ये कि भूषण जी लिखते हैं, मुश्किल होत मूर्छानहु की ओट में बना रखा है।
उस मोर्चा पे वीर की सभी जो योद्धा हैं, जो वीर हैं, यानी कमर कस के योद्धा पर टूट पड़े। ऐसा भनत तेरी हिम्मती कहाँ लो कहो। भूषण कहते हैं कि हे शिवाजी महाराज, मैं तुम्हारे हम हिम्मत का, तुम्हारे साहस का, हिम्मत यानी साहस, तुम्हारे हिम्मत का मैं कहाँ तक, कहाँ लो यानी कहाँ तक कहूँ अर्थात वर्णन करूँ। भूषण के कहने का तात्पर्य है कि भूषण कहते हैं कि शिवाजी महाराज का जो साहस है उसका वर्णन करने की मेरी क्षमता भी नहीं है। वो कितने साहसी हैं उसका हम वर्णन भी नहीं कर सकते। आगे वो कहते हैं कीमत यहाँ लगी है जाकी भट झोट में, अर्थात शिवाजी के हिम्मत का मैं वर्णन नहीं कर सकता, उनकी कीमत, उनका मूल्य, उनका महत्व तो वहाँ पता चलता है, यहाँ लागी है कहाँ, जहाँ पर भट्ट झोट है यानी योद्धाओं का झुंड है, जहाँ बड़े बड़े शत्रु योद्धा हैं, वहाँ उनके कीमत का, उनके महत्व का, उनके बल का, साहस का, शौर्य का पता चलता है। अब जब शिवाजी महाराज ने हल्ला बोल दिया, हल्ला बोलने का आदेश दे दिया, तो आगे भूषण जी कहते हैं कि उनके जो योद्धा हैं, जो शिवाजी महाराज के जो वीर सैनिक हैं, वो क्या करते हैं, तो ताव दय दय मूछन कंगूरन पै पांव दय दय। कहते हैं भूषण जी कि जो शिवाजी महाराज के योद्धा हैं वो अपनी मूछों पर ताव दे दे करके और जो दुर्ग में, किले में कंगूरे निकले हुए हैं, बर्जे निकले हुए हैं, उस पे पांव रख रख करके अब वह किले पर चढ़ने लगे। घाव दय दय अरिमुख कूदी परे कोट में। और जो भी उनके रास्ते में शत्रु आया, जो अरि यानी शत्रु आया, उसके मुख पर अर्थात उसके उसको चोट पहुंचा करके, उसके ऊपर प्रहार करके कूदी पड़े कोट में, और ये योद्धा उस दुर्ग में, उस किले में कूद पड़े। इस प्रकार से शिवाजी महाराज के जो योद्धा हैं वो भयंकर युद्ध करने लगे, ऐसा वर्णन यहाँ पर किया गया। चलिए, तो ये तीसरा chhand था। आगे हम चौथे chhand पर चलते हैं। इंद्र निज हेरत फिरत गजेंद्र अरु। अब यहाँ पर आप समझिएगा, यह बड़ा ही सुंदर chhand है। यहाँ भूषण जी कहते हैं इंद्र निज हेरत फिरत। इंद्र जो हैं, जो देवताओं के राजा हैं, वो निज यानी अपने खुद के, है ना, किसको? गजेंद्र को, यानी गजेंद्र को, हाथियों के जो सरताज हैं अर्थात ऐरावत, जो कि इंद्र के वाहन हैं, उस गजेंद्र को इंद्र क्या करते हैं? हेरत फिरत यानी ढूंढते हुए विचरण कर रहे हैं, है ना। इंद्र जो है वो अपने ऐरावत हाथी को ढूंढ रहे हैं। अरु इंद्र को अनुज हेरै, और इंद्र को अनुज, अब इंद्र का अनुज अर्थात छोटा भाई, तो इंद्र का छोटा भाई भगवान विष्णु को कहा गया है। भगवान चूंकि इंद्र देवराज हैं, देवताओं के राजा हैं, तो उनकी महिमा को बढ़ाने के लिए अपने आप को इंद्र का छोटा भाई कहते हैं, है ना। ये भगवान की महिमा है, भगवान की महत्ता है कि वो इंद्र को महिमा मंडित करने के लिए अपने आप को उनका छोटा भाई कहते हैं। तो इंद्र को अनुज हेरें, अर्थात इंद्र को जो अनुज हैं, ब्रह्म, इंद्र के जो छोटे भाई हैं वो ढूंढ रहे हैं। इंद्र के छोटे भाई अर्थात भगवान विष्णु ढूंढ रहे हैं, हेरें, किसको ढूंढ रहे हैं? दुगध नदीस को। दुगध नदीस अर्थात जो क्षीर सागर है उसको, क्षीर सागर को भगवान विष्णु ढूंढ रहे हैं, है ना। तो क्षीर सागर को भगवान विष्णु ढूंढ रहे हैं। तो दोनों पंक्ति को समझेंगे। इंद्र अपने हाथी को यानी ऐरावत को ढूंढते फिर रहे हैं और इंद्र के जो अनुज हैं अर्थात छोटे भाई हैं, भगवान विष्णु हैं, वह उस क्षीर सागर को ढूंढ रहे हैं जिसमें वो निवास करते हैं। तात्पर्य यह है कि इंद्र अपने हाथी को नहीं पा रहे हैं, अपने वाहन को नहीं पा रहे हैं, नहीं देख पा रहे हैं, और भगवान विष्णु क्षीर सागर जिसमें उनका निवास है उसी को नहीं पा रहे हैं। भूषण भनत, भूषण कहते हैं सुर सरिता को हंस हेरें। सुर सरिता अर्थात जो देवों की नदी है, जो मान सरोवर है, उसमें निवास करने वाला हंस ही मान सरोवर को नहीं पा रहा है, वो हंस मान सरोवर को ढूंढ रहा है। और विधि हेरें हंस को, और विधि यानी जो ब्रह्मा जी हैं वो अपने वाहन हंस को ढूंढ रहे हैं। कितना सुंदर वर्णन है देखिए। इंद्र अपने ऐरावत हाथी को ढूंढ रहे हैं, इंद्र के भाई अर्थात विष्णु भगवान अपने क्षीर सागर, अपने निवास को ढूंढ रहे हैं। और भूषण जी कहते हैं कि जो हंस है, जो स्वर्ग का हंस है, मानसरोवर का हंस है, वो उस सुर सरिता अर्थात मानसरोवर को ही ढूंढ रहा है, है ना। और ब्रह्मा जी स्वयं अपने हंस को ढूंढ रहे हैं, चकोर रजनीश को, अर्थात जो चकोर है वो चांद को, रजनीश यानी जो रात के राजा हैं अर्थात चंद्रमा हैं, चकोर चंद्रमा को ढूंढ रहा है, है ना। साहि तनय सरजा यों करनी करी हैं तय वय। भूषण जी कहते हैं साहि तनय, हे शाह जी के पुत्र, साहि यानी शाह और तनय यानी तनय, तो शाह साहि तनय अर्थात हे शाह जी के पुत्र सरजा अर्थात शिवाजी महाराज, यों करनी करी हैं, आपने ऐसी करनी, ऐसा कर्म कर दिया है, ऐसा प्रभाव कर दिया है आपने कि होतु है अचंभो देवकोटियों तैतीस को, जिसके कारण आपके कर्मों के कारण, आपके प्रभाव के कारण जो तैंतीस करोड़ देवता हैं, देवकोटियों तैंतीस को, अर्थात तैंतीस करोड़ देवताओं को क्या होता है, अचंभो, आश्चर्य होता है। तो भूषण जी कहते हैं कि हे शाह जी के पुत्र शिवाजी महाराज, आपका ये जो शौर्य कर्म है, ये जो शौर्य है, ये जो बल प्रताप है, उससे तैंतीस करोड़ देवताओं को भी आश्चर्य हो रहा है। पावत न हेरे तेरे जस में हिराने निज। कहते हैं भूषण जी कि तुम्हारे जस के प्रकाश में अपने साधनों को ये लोग पा नहीं रहे हैं। कौन? तो शिवाजी महाराज के शौर्य का, उनके जस का ऐसा तेज फैला, ऐसा तेज पुंज, ऐसा प्रकाश फैला कि उस प्रकाश ने इन सभी लोगों को अंधा कर दिया। उनकी आंखों के सामने ही, है ना, चीजें हैं लेकिन दिख नहीं रही। ऐसा वह तेज पुंज है शिवाजी का। तो पावत न हेरें, वो ढूंढते हैं लेकिन पाते नहीं हैं। किनको? जो खो गए हैं, जो उनकी चीजें खो गई हैं। किसके कारण? शिवाजी महाराज के शौर्य के प्रकाश के कारण। क्या क्या खो गया है? तो इंद्र अपने ऐरावत हाथी को ढूंढते हैं लेकिन पाते नहीं हैं, है ना। विष्णु भगवान वो अपने क्षीर सागर का को ढूंढते हैं, नहीं पाते हैं। और जो मानसरोवर का हंस है वो मानसरोवर को नहीं पा रहा है। ब्रह्मा जी अपने हंस को नहीं पा रहे हैं। चकोर जो चांद के ही चक्कर में हमेशा रहता है, उसे चांद नहीं मिल रहा है। और आगे कहते हैं कि गिरि को गिरीश हेरें, गिरि अर्थात पर्वत, जो कैलाश पर्वत है उसको गिरीश यानी जो पर्वत के स्वामी हैं अर्थात शंकर भगवान, साक्षात शंकर भगवान, वो कैलाश पर्वत को ढूंढते हैं लेकिन नहीं पाते हैं। और हेरें गिरिजा गिरीश को, और जो गिरिजा हैं अर्थात जो आ, माता पार्वती हैं वो गिरीश अर्थात शंकर भगवान को ढूंढती हैं लेकिन पाती नहीं है। ऐसा ओज प्रकाश, ऐसा तेज पुंज शिवाजी के शौर्य का जो है यज्ञ संसार में फैला हुआ है। अगले और इस काव्य शीर्षक के अंतिम chhand पे चलते हैं, जहां शिवाजी भूषण जी लिखते हैं, प्रेतिनी पिशाचरु निशाचर निशाचरी हूँ, प्रेतिनी पिशाचरु निशाचर निशाचरी हूँ, मिली मिली आपसु आपस में गावत बधाई है। भूषण जी कहते हैं कि जो प्रेतनियाँ हैं, जो प्रेतनियाँ हैं, जो पिशाच हैं, निशाचर निशाचरी अर्थात राक्षस राक्षसनी हैं, ये सब आपस में मिल मिल करके बधाई गा रही हैं, एक दूसरे को शुभकामनाएं दे रही हैं, खुशी मना रही हैं। तो ये खुशी क्यों मना रही हैं, आगे आपको समझ में आएगा। भैरो भूत प्रेत भूरी भूदर भयंकर से, जो ढेर सारे बड़े ही विकराल भयंकर जो भूत प्रेत भैरव हैं, और जुथ जुथ जोगिनी जमाती जोरी आई हैं, और जोड़े बना बना करके, जुथ यानी जोड़े बना बना करके पूरी जमात यानी पूरी फौज जोगिनियों की, जो चौसठ योगिनियां हैं, वह जोड़े बना करके एक फौज के रूप में इकट्ठा हो गई हैं। इतना ही नहीं, किलक किलक कै कुतूहल करती काली, और जो युद्ध की देवी काली हैं वो प्रसन्न होकर के किलकारियां करते हुए नाना प्रकार के कुतूहल करती हैं। और डिमी डिमी डमरू दिगंबर बजाई हैं। दिगंबर अर्थात दिशाएं ही जिसके वस्त्र हैं। ये कौन है? ये शंकर भगवान हैं। उन्होंने क्या किया है? अपने डमरू से डिमी डिमी का नाद बजा दिया है, है ना। ये सब क्यों प्रसन्न हैं? ये सब क्यों प्रसन्न हैं? क्योंकि ये सभी श्मशान के देवता हैं, है ना, ये मृत्यु के देवता हैं। इस नाते इस युद्ध में जो भीषण नरसंहार हो रहा है, जो शत्रुओं का जो दमन हो रहा है, तो उसका उत्सव मनाने के लिए ये सभी इकट्ठा हो गए हैं। और शिवा पूछें शिव सो, शिवा अर्थात पार्वती माता शिव अर्थात शंकर भगवान से पूछती हैं। शिवा पूछें शिव सो, तो शिवा अर्थात पार्वती माता शंकर भगवान से पूछती हैं। क्या पूछती हैं? समाज आज कहाँ चली, काहू पे शिवा नरेश भ्रिकुटी चढ़ाई है। कि ये जो समाज है, ये जो सैन्य समाज है शिवाजी महाराज का, आज कहाँ चल दिया है, किसके ऊपर शिवाजी महाराज की भ्रिकुटी चढ़ गई है, अर्थात उनका क्रोध किसके ऊपर फूटा है, किस राजा की शामत आई है, ये जो माता पार्वती हैं वो शंकर भगवान से पूछती हैं, है ना। तो यहाँ आप देख रहे हैं शिवा शब्द में दो बार प्रयोग हुआ है, है ना। एक जगह शिवा का अर्थ पार्वती है और एक जगह शिवा का अर्थ शिवाजी महाराज है। यमक अलंकार आप यहाँ पे देख रहे हैं। इसी प्रकार से बहुत से अलंकार, लेकिन सबसे ज़्यादा अनुप्रास अलंकार आपको इन सभी पांचों छंदों में देखने को मिलेगा। तो पांचों छंदों की व्याख्या आपने समझ ली है, हर शब्द को आपने समझ लिया है। कहीं कोई अगर आपको दिक्कत होगी तो आप इसको बार बार देख करके, इसको फिर से रिप्ले करके देख करके आप समझ सकते हैं। तो ये इस shiva shaurya नामक काव्य की व्याख्या समाप्त हुई। फिर अगले अंक में हम छत्रसाल प्रशस्ति को पढ़ेंगे। तब तक के लिए आपको शुभकामनाएं। धन्यवाद।